Hi everyone, Deccan school of miniature painting की नेक्स्ट Painting है Hazrat Nizamuddin Auliya Amir Khusro. सो, अभी तक मैंने आपके साथ क्लास ट्वेल्थ के फाइन आर्ट्स के सिलेबस की अभी तक की जितनी भी पेंटिंग्स इंक्लूडेड हैं वो मैं डिस्कस कर चुकी हूँ, हम समझा चुके हैं। मुगल, पहाड़ी, राजस्थानी और डेक्कन की भी ये लास्ट Painting है जो हैदराबाद सब स्कूल की है। सो, इसके मीडियम है water colour on paper, technique है tempera, time period 1750 to 1770 AD, courtesy National Museum New Delhi. So इसके आर्टिस्ट, इसके भी आर्टिस्ट अननोन हैं। जैसा कि हमने पढ़ा है कि डेक्कन के जब आपने कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़े होंगे तो उसमें है कि ज़्यादातर पेंटिंग्स में पेंटर्स का नाम हमें नहीं मिलता है। सो इसलिए ये जो दोनों पेंटिंग्स आपके सिलेबस में हैं उनके आर्टिस्ट अननोन हैं। अब हम समझते हैं सब्जेक्ट मैटर को। सो इस चीज़ को बच्चा बहुत ध्यान से समझना क्योंकि बहुत बार इसके सब्जेक्ट मैटर पे या इसी पे ही क्वेश्चन आपको आ जाता है। सो ये Painting है दो संतों की जिसमें Hazrat Nizamuddin Auliya और उनके शिष्य Amir Khusro को दिखाया गया है, बनाया गया है। सो Amir Khusro के लिए ये बात को ध्यान से समझना, Amir Khusro के लिए निज़ामुद्दीन औलिया केवल एक आध्यात्मिक गुरु या मार्गदर्शक ही नहीं थे, बल्कि भगवान की ओर जाने का या उनसे जुड़ने का एक सीधा माध्यम भी थे। और ये गहरा और भक्तिपूर्ण संबंध शिष्य और उसके गुरु के बीच में मुस्लिम सूफी संस्था का एक मूल सिद्धांत है, विच खुसरो बिलोंग्स टू। और इसको पीर मुरीद संबंध भी कहा जाता है, गुरु शिष्य संबंध। और ये Painting इसी थीम पर बेस्ड है। सो, कभी भी आपको अगर सब्जेक्ट मैटर पे क्वेश्चन आता है तो आपने ये गुरु शिष्य परंपरा या उसके ऊपर ये Painting बेस्ड है। सो, अब समझते हैं जल्दी से हम इसका डिस्क्रिप्शन कि किस तरह से इस सीन को या इस कॉम्पोजिशन को, इस Painting को बनाया गया है। सो, सबसे पहले हम ये लिखेंगे कि ये एक बहुत सिंपल कॉम्पोजिशन है, without technical and artistic sophistication of a court painting. जो हम अब तक देखते आए हैं कि पीछे हमने जितनी भी मिनिएचर्स देखी हैं तो बहुत एक टेक्निकल एक्सीलेंस है उसमें, उन पेंटिंग्स में, बट उसके कंपैरिजन में अगर इस Painting की बात करें तो ये बहुत ही सिंपल कॉम्पोजिशन है। सो, इसमें दो फिगर्स को एक गार्डन की सेटिंग में एक दूसरे के ऑपोजिट बैठे दिखाया है। अब ये दो फिगर्स कौन हैं, जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया है कि पहली Hazrat Nizamuddin Auliya जो भारत के थर्टीन सेंचुरी के एक बहुत प्रसिद्ध और प्रभावशाली सूफी सेंट थे, और दूसरे Amir Khusro जो उनके डिसाइपल थे, मतलब शिष्य थे, और जो एक रिनाउंड कवि भी थे और एक स्कॉलर भी, विद्वान भी थे। सो, इनको यहाँ पर एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट प्ले करते दिखाया गया है। अब सीन क्या है, मतलब पिक्चराइजेशन किस तरह से की गई है इस Painting में दिखाया क्या गया है। इसमें सूफी Hazrat Nizamuddin Auliya को अपने डिसाइपल Amir Khusro से सूफी सॉन्ग सुनते हुए दिखाया है और एक हरे भरे और शांतिपूर्ण वातावरण में।
तो कुछ वैसे, अ, सूफी मतलब जैसे हम कह रहे हैं ना, इन्होंने म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट भी हाथ में पकड़ा है, जिससे आपको ये क्लियर हो रहा है कि वो सॉन्ग सुन रहे हैं। और कुछ बुक्स में लिखा है ये एक डीप स्पिरिचुअल डिस्कशन में भी हैं, तो आप वो भी लिख सकते हो, दोनों ही आपका आंसर ठीक रहेगा। कपड़ों की बात करें तो टिपिकल डेक्कन अटायर दिखाया गया है, हरे रंग के कपड़े पहने हैं, बड़े ही ध्यानमग्न है वो। और अगर आप ये ध्यान से इनकी अपीयरेंस को देखें तो इनके चेहरे के भाव, शरीर की स्थिति मतलब उस पोजीशन से, और जो सफ़ेद दाढ़ी है, इन सबसे उनकी आध्यात्मिक प्राप्ति और उनकी भक्ति और आप कह सकते हैं कि वो उनके ज्ञान को दर्शाती है। सिर के पीछे एक हेलो येलो कलर का दिखाया गया है, जो अगेन हम कह सकते हैं कि उनकी आध्यात्मिकता और उनकी महिमा और उनकी भक्ति भाव को और उस भावना को दर्शाता है कि डिवाइन बीइंग है कुछ। Amir Khusro जो कि भूरे रंग का अंगरखा और पगड़ी पहने हुए हैं, लाल रंग का कमरबंद पहने दिखाया है, उनके हाथ में म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है। काली दाढ़ी है जो कि उनकी अर्ली यूथ एज को दिखाती है। अब इन दोनों की पिक्चर्स को अगर हम देखें तो Amir Khusro प्रोफाइल में है उनका फेस, जबकि Hazrat Nizamuddin Auliya का थ्री क्वार्टर प्रोफाइल में उनका फेस बनाया गया है। सो ये हो गया उन फिगर्स का पोजीशन और किस तरह से क्या अटायर है, किस तरह से बैठे हैं। अब हम बैकग्राउंड की तरफ चलें तो बैकग्राउंड में स्काई है जो कि काफ़ी एरिया कवर कर रहा है और ऊपर से डार्क है, नीचे आता आता लाइट होता दिखाया है। येलो बेस के ऊपर ये बैठे हैं और आसपास कुछ चीज़ें भी हैं जिसमें एक माला है, एक किताब है। पीछे और आगे फ्लावर्स दिखाए गए हैं, दो स्टेप्स भी बने हैं, उसके नीचे भी एक गार्डन दिखाया गया है और उसमें भी फ्लावर्स दिखाए गए हैं। एक पेड़ भी है साइड पे, आप देखें राइट हैंड साइड पे, जिसमें फल और फूल दोनों लगे हुए या उनसे भरा हुआ वो भी दिखाया गया है। सो ये हो गया इसका पिक्चराइजेशन कि किस तरह से इन्होंने इस Painting को कंपोज किया है। अब आते हैं इसके उस पॉइंट पर कि जो हमने हर Painting का समझा है, ह्यूमन लाइफ वैल्यू। सो क्या शिक्षा हमें ये Painting दे के जाती है? रिस्पेक्ट योर गुरु मेंटोर, अपने मार्गदर्शकों या अपने गुरु का सम्मान करो। And vice versa, care for the younger learners and beginners. विद्यार्थी या जो भी आपके शिक्षा, शिक्षार्थी हैं उनकी भी देखभाल गुरु को भी करनी चाहिए। So true guidance can lead us to the right path. सही मार्गदर्शन हमें आ, सही मार्ग पर ले जाता है, क्योंकि अगर आपको गाइड करने वाला सही होगा तो ही आप सही और सच्चे मार्ग पर चल सकते हैं। And the last one is a mutual respect for each others art and talent, एक दूसरे की कला और प्रतिभा का सम्मान करना। सो ये हो गए हमारे ह्यूमन लाइफ वैल्यू इस Painting की।
तो जिस तरह के क्वेश्चंस आते हैं वो एक दो क्वेश्चन मैं जनरली जल्दी से आपसे डिस्कस कर लेती हूँ। सो आपको आइडिया हो जाएगा कि पेंटिंग्स में से किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। The extreme devotion of the disciple towards his mentor, guru, teacher is very sacred and goes beyond the boundaries of greed and monetary gains. Identify and describe the painting from Deccan School showing the this feature is an artistic and simple composition. अब आप समझें, जैसे यहाँ पे पूछा गया है कि this very sacred relation goes beyond the boundaries of greed and monetary gains. So यहाँ पे क्या है, वो उनके स्पिरिचुअल गुरु हैं जो उनको भगवान से मिला रहे हैं, ठीक है। सो आपको painting को उस हिसाब से लिख के जाना है, मतलब आप ये थीम जो मैंने सब्जेक्ट मैटर आपसे डिस्कस किया है वो आप लिखेंगे और देन कॉम्पोजिशन को एक्सप्लेन कर देंगे कि किस तरह से, अ, बनाई गई है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, do you receive any spiritual message from the famous Deccan miniature Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro, explain in short. So हम ये कह सकते हैं कि this painting depicts the deep spiritual bond between the master and the disciple, reflecting the essence of the Sufi tradition. So आप ये भी लिख के जा सकते हैं। And, uh, which are the human life values and emotions shown in the painting Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro. तो जो मैंने ह्यूमन लाइफ वैल्यू आपसे डिस्कस की है, इसके साथ साथ आप सब्जेक्ट मैटर भी लिख के जा सकते हैं। सो बहुत ही simple composition but very many meaningful composition. इसमें से बहुत बार जैसे मैंने बोला भी है कि क्वेश्चन आता है तो एक बार अच्छे से समझ जाइएगा इस painting को। So this is all about Hazrat Nizamuddin Auliya and Amir Khusro. और इसी के साथ हमारे क्लास ट्वेल्थ की miniature painting की सीरीज पूरी होती है कि जितनी भी आपके सिलेबस में है। Thank you.